प्रदेश कांगर्स उपाधेक्ष अनिता ब्रमा ने बीजेपी सरकार्ट पर आरोप लगाया कि सेना के नाम पर राजनिती की जा रही है उनोंने कहा कि बड़े बड़े घोटालों पर पियम मोदी चुप्पी साधे हुएं और घोटालों के समय चौकिदार ने अपना दाई तब क्यों नहीं निवाया इस अफसर पर पत्तरकार वारता में बरिस्ट कांगर सीनिता अनिल वर्मा जेला अधक्ष नरेश ठाकूर सुनील कुमार राजेश अनन्द राजेश चौधरी भी मजूद रहे कॉंग्रस प्रदेश प्रवक्ता प्रेम कौशल ने सांसत खेल महाकूम के नाम पर युवाओं को गुमरा करने का अरोब अन्राक ठाकूर पर लगाया है हमिर्पु में पत्रकार वारता के दोरान प्रदेश प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि पिछले साड़े चौदा सालों में ऐसा कोई खेल महाकूम युवाओं के लिए नहीं करवाया गया और केवल युवाओं को गुमरा करने के लिए राजनीति के लाव लेने की उदेश्य शे इन खेलों का यूजन करिया गया है अगर बन में जीने की चाह और दिल में मुंख हो तो हम अपनी महनत और लगन से हर बुलनियों को छू सकते हैं क्योंकि हमारे हौंसले हमें बहां तक ले जाने में पूरा पूरा साथ देते हैं अक्सर लोग अपनी कवीताओं को शुरू में शौकिया तोर पर लिखते हैं जहर इसी बात है कि कवीताओं से लोगों की पहचान भी मिल जाती है और अगर यदि कोई कभी स्कूल भी ना गया हो और कवीता लिखने का हुनर रखता हो तो स्वाविक रूप से हैरत अंगेज लगेगा जी हां ऐसी ही लड़की की हम बात कर रहे हैं जो की कांगडाजिले के जुवाली दरकोटी की रहने वाली है बर्षा चौधरी हैरानी की बात है कि वह कभी स्कूल नहीं गई लेकिन फिर भी कभीताएं लिख लेती है 28 वर्षे बर्षा बताती है कि वह शारिक रूप से अक्षम है इसलिए स्कूल नहीं जा पाई उसने घर में ही पढ़ना लिखना सीखा लगबर 9 साल की उमर में लिखना शुरू किया शुरू में जब लिखना नहीं आता था तो वो अपने भाई को बता कर अपने मन के भावों को कागज़ पर व्यांग करती थी वर्षा ने बताये कि मैं पॉलिट्री लिखती हूँ और लाइफ मैं चैलेंज लेने के लिए हमेशा त्यार रहती हूँ मुझे लगता है कि कुछ अच्छा कुछ क्रेटिव हमेशा होना चाहिए वर्षा ने बताये कि वे अपनी सकारात्मक सोच से देश, समाज और हिंदी के लिए कुछ करना चाहती है जीवन के किसी पड़ाब पर कभी किसी मंच पर बोलने या लिखने का मौका मिले तो ये मेरे लिए सवभागय की बात होगी वही वर्षा चौदरी के पिता बलदेव राज का कहना है कि हमने अपनी बेटी को आल इंडिया कोई भी अस्पिताल नहीं छोड़ा लेकिन डाक्टरों को आज तक इसकी बिमारी हाथ नहीं आई उनका कहना है कि सरकार ने ऐसी आज तक कोई मदद नहीं की है यहां तक कि इसे अब पाहिच पैंशन भी अब एक साल हुआ है सरकार की तरफ से लगी हुए लेकिन दुख की बात है कि जो सरकार बड़े-बड़े वाईदे करती है और दावे करती है वो यहां पे सारे खोकले दिखते हैं वर्षा चौदरी की माता इसे भगवान की देन मानते हैं उन्होंने बताये कि आज तक ये कभी स्कूल नहीं गई लेकिन फिर वी अच्छा लिक पढ़ लेती है सत्पाल सत्ती के खिलाफ रोश रैली का आयोजन किया गया और पुराने उपायुत कार्याले के समीप जम कर सत्ती के खिलाफ नारेबाजी भी की गई और इलेक्शन कमीशन से आगरे किया गया कि वे सत्ती के खिलाफ सक्त कारवाई अमल में लाए कांग्रेस जिला अधिक शिवकुमार और अन्य नेताओं ने सत्ती को जम कर कोसा और जितावनी दी की भाज़पा अपने अध्यक सत्पाल सत्थी पर तुरंट कारवाई करें अन्नेता वे अपने परदर्शन उगर करेंगे और जो भी नेता सोलन मेरेलियों के दरान आएंगे उन्हें कारेजेंडे दिखाए जाएंगे उन्हेंने का कि सत्थी ने जहां महिलाओं को शर्मशार किया है वहीं रादा स्वामी अनुयाईयों पर टिपनी करके उनकी धार्मिक भावनाओं को भी आहत किया है इसलिए उनके खिलाफ इलेक्शन कर्मिशन को सक्त कारवाई अमल महिलानी चाहिए झाहिए